लोकसभा चुनाव बिल्कुल ही सर पे आ चुका है और इस बार भाजपा के लिए बहुत ही कठिन घड़ी आने वाली है। और कठिन घड़ी मैं इसलिए बोल रहा हूं कि चुनाव जीतने में उनको कोई समस्या नहीं है, लेकिन जो सत्तर के पार हो चुके हैं बड़े दिग्गज नेता, उनके टिकट के लिए समस्या आने वाली है। और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व ने कुछ दिन पहले यह कहा था कि सत्तर के पार हो चुके नेताओं के लिए बहुत कुछ सोचने की जरूरत है, क्योंकि जब शीर्ष नेतृत्व ने ऐसा बयान दिया उसके बाद से ही सत्तर के पार जो नेता पहुंच चुके हैं उनके बीच बेचैनी बढ़ गई। लेकिन पार्टी के इस निर्णय से पार्टी में विरोध के भी स्वर सुनाई देने लगे थे, क्योंकि बहुत से दिग्गज इस फैसले से नाखुश भी थे। लेकिन सरकार ने अपनी पार्टी के लिए ऑप्शन निकाल भी लिया है। कहा जा रहा है कि टिकट उनका नहीं काटा जाएगा जो पार्टी के लिए अहम है और जिनका अपना एक वजूद, अपना एक लोकसभा क्षेत्र है, जिसके चलते अभी भी पार्टी में सत्तर की उम्र पार कर चुके दावेदार और वर्तमान सांसद अभी भी टिकट पाने की उम्मीद का दिया जलाए हुए हैं। लोकसभा में बीजेपी के छप्पन ऐसे सांसद हैं जो इस उम्र को पार कर चुके हैं। इसमें राजनाथ सिंह, सत्यदेव पचौरी, गिरिराज सिंह, देवेंद्र सिंह भोले, राजेंद्र अग्रवाल, रविशंकर प्रसाद जैसे दिग्गज शामिल हैं। कानपुर और अकबरपुर से बीजेपी सांसद देवेंद्र सिंह भोले और सत्यदेव पचौरी दोनों ही इस फैसले के दायरे के बाहर निकल चुके हैं। लेकिन अपनी लोकसभा में मजबूती रखने वाले इन नेताओं को इस बार टिकट मिलेगा या शीर्ष नेतृत्व इनके टिकट पर कोई विकल्प तैयार करेगा, ये तो देखने वाली बात है। कानपुर और अकबरपुर लोकसभा पर किसकी दावेदारी चल रही है अंदर खाने से, इन दोनों लोकसभा सीट पर बड़े बड़े दिग्गज अपना भाग आजमाना चाहते हैं और एक दूसरे की कुर्सी पर कब्जे का मन बनाकर टिकट की दौड़ में है। बात अगर कानपुर शहर की करें तो कानपुर से लेकर लखनऊ तक के महारथियों की नजर है। ऐसे में वर्तमान kanpur loksabha से सांसद सत्यदेव पचौरी शीर्ष नेतृत्व के फैसले को अपने विरोध में मानते हुए अपनी दावेदारी के साथ साथ अपनी बेटी नीतू सिंह को टिकट दिलाने की दौड़ में शामिल हो चुके हैं। वहीं उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक भी kanpur loksabha सीट पर दावेदारी कर सकते हैं, जो अपने आप में एक बड़ा नाम है और इसी के चलते वो कानपुर में लगातार दौरे करते हुए नजर आ रहे हैं। इस दावेदारी की दौड़ में एक नाम और भी सतीश महाना का, जो विधानसभा अध्यक्ष के पद पर विराजमान है। वहीं अकबरपुर लोकसभा की बात करें तो यहां भी वर्तमान बीजेपी सांसद देवेंद्र सिंह सत्तर की उम्र को पार कर चुके हैं और अपने अपने बेटे विकास सिंह को भी साइड से दावेदारी के लिए आगे कर रहे हैं। अगर उनका टिकट कटा तो बेटे को टिकट दिलाकर सत्ता का सुख लगातार लिया जा सके, तो ऐसी दावेदारी चल रही है। वहीं इस सीट से भी यूपी सरकार के राज्य मंत्री प्रतिभा शुक्ला के पति अनिल शुक्ला वारसी भी दौड़ में शामिल हैं। वह पूर्व सांसद भी रह चुके हैं। Kanpur से बीजेपी विधायक अभिजीत सांगा भी लोकसभा के टिकट को लेकर अकबरपुर Loksabha में अपनी दावेदारी कर रहे हैं। यानी कि इन अकबरपुर और कानपुर दोनों Loksabha सीटों पे तगड़ी मारामारी है। अब देखना यह है कि जीत किसकी होती है, यानी कि टिकट किसको मिलता है।